आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले हैं 1more की तरफ से आने वाले इस true wireless earbuds का। जी हाँ, अपने आप में एक बहुत ही दमदार प्रोडक्ट है और 1more को best डिज़ाइन का अवार्ड भी मिला है। तो अगर आप इन earbuds के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप शुरू से लेकर लास्ट तक हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखें। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आप देख रहे हैं cyber Baba YouTube channel. Okay guys, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको इस हेडफोन का बॉक्स देखने मिल जाता है। टॉप पर आप देखेंगे 1more की ब्रांडिंग है। नीचे साइड यहाँ पर आप देखेंगे 1more को दो हज़ार उन्नीस में best डिज़ाइन का अवार्ड मिला है। तो कुछ इस तरह के बॉक्स में हमारा यह हेडफोन आता है। नीचे साइड यहाँ पर आप देखेंगे कुछ और आपको स्पेसिफिकेशन देखने मिल जाती हैं, जिसे हम वीडियो में आगे कवर करते हैं। चेक करें अगर हम बॉक्स के लेफ्ट हैंड साइड में, तो यहाँ पर आप देखेंगे bluetooth फाइव पॉइंट ज़ीरो के साथ साथ aptX को भी सपोर्ट करता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि इस रेंज के किसी भी ईयरबड में आपको यह फीचर नहीं मिलता है। अगर हम चेक करें बॉक्स के बैक एंड पर, तो यहाँ पर आपको चाइनीज़ और इंग्लिश में मल्टीपल स्पेसिफिकेशन देखने मिल जाती है, जिसे हम डिटेल में आगे वीडियो में कवर करेंगे। तो अभी बिना किसी देरी के सबसे पहले हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं और चेक करते हैं बॉक्स कंटेंट को। तो गाइस, बॉक्स के ओपन होते ही सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ earbuds से रिलेटेड इंस्ट्रक्शन मिल जाते हैं। राइट हैंड साइड में यहाँ पर केस के अंदर होता है हमारा यह हेडफोन। तो बॉक्स कंटेंट में सबसे पहले शुरुआत होती है चार्जिंग केबल से। यह micro U S B charging cable है, जिसके माध्यम से आप अपने केस को चार्ज कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है 1more का पाउच, जिसमें आप अपने केस को आसानी से कैरी कर सकते हैं। सेवेंटी परसेंट वाटर प्रूफ है, अगर हल्का फुल्का पानी भी जाता है तो आसानी से यह पाउच बर्दाश्त कर सकता है। इसके बाद बॉक्स में आपको मल्टीपल साइजेस में ईयर टिप्स देखने मिल जाते हैं, जैसे कि स्मॉल, लार्ज और एक्सेल। जो मीडियम टिप्स है वह लगी हुई होती है हमारे हेडफोन के अंदर। इसके बाद बॉक्स में ओ शेप में हमको ईयर लॉक्स देखने मिल जाते हैं, जिससे कानों में आपके earbuds की पकड़ बहुत ही ज़्यादा सॉलिड होती है। इसके बाद बॉक्स में एक और कंपार्टमेंट होता है, जहां पर आपको मिल जाता है सबसे पहले 1more की तरफ से वारंटी कार्ड। आपको बहुत ही आसानी होगी वारंटी को कवर करने में। एक आपको 1more की तरफ से स्टिकर मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर कुछ बेसिक earbuds स्पेसिफिकेशन गाइड मिल जाती है, जिसमें बताया गया है कि earbuds की जो बटन है उसे आपको किस तरह से यूज़ करना है। नेक्स्ट आपको 1more की एक प्रोडक्ट गाइड मिल जाती है, जहां पर जो 1more के प्रोडक्ट हैं, जो latest प्रोडक्ट हैं, वो सारे ही कवर किए गए हैं इस गाइड में। तो आप अगर चाहें तो और 1more के प्रोडक्ट्स को भी चेक कर सकते हैं।
बॉक्स के लास्ट में फाइनली आपको एक मोटी सी गाइड मिल जाती है जो कि है यूज़र मैनुअल। अब बात करें अगर हम केस की, तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह से कैप्सूल शेप में आपको एक केस देखने मिल जाता है। टॉप में यहाँ पर 1MORE की ब्रांडिंग है। अगर आप फ्रंट साइड से आप चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक एल ई डी इंडिकेशन मिल जाता है और ओपन और क्लोज के लिए आपको एक बटन मिल जाती है। नीचे साइड अगेन आपको 1MORE की ब्रांडिंग मिल जाती है। अब यह केस फुल्ली मैट फिनिश में है और लुकिंग वाइज बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है। पीछे साइड से अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। और इस केस का जो मुझे सबसे अच्छा पॉइंट लगा वह है इसका है लॉक सिस्टम। जी हाँ, बहुत सारे केस होते हैं जिसे आप आसानी से ओपन कर सकते हैं, बट यहाँ पर जो बटन फीचर्स दिया गया है यह बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, क्योंकि अगर आपका केस गिरता है तो आपके ईयरफोन बाहर नहीं आते, आपका केस ओपन ही नहीं होगा। आप सिर्फ इस बटन के माध्यम से इस केस को ओपन कर सकते हैं। अगर हम बात करें बैटरी कैपेसिटी की इस केस की, तो चार सौ दस एम ए एच की यहाँ पर आपको बैटरी की कैपेसिटी मिल जाती है, जिससे आप तीन बार earbuds को चार्ज कर सकते हैं। अगर चार्जिंग टाइम की हम बात करें तो करीब डेढ़ घंटे में आप उस केस को फुल चार्ज कर सकते हैं, जो कि तीन बार चार्ज कर सकता है आपके earbuds को। अब नज़र डालते हैं फाइनली हम अपने earbuds की तरफ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह की पैकेजिंग में यह earbuds हमको मिल जाते हैं। फ्रंट एंड पर आपको 1MORE की ब्रांडिंग मिल जाती है और आपको मिल जाता है एक एल ई डी इंडिकेटर। जी हाँ, दोनों ही साइड आपको एल ई डी इंडिकेटर मिल जाता है। अगर हम बात कर रहे हैं बैक पर, तो बैक पर आपको मिल जाता है माइक्रोफोन और टॉप पर आपको मिल जाती हैं कीज। इस तरह से यह एक बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन है। अब यहाँ पर अगर आपका डाउट होगा टच सेंस को लेकर, तो यहाँ पर कोई भी टच नहीं है। हालांकि अभी जो new जनरेशन के earbuds आ रहे हैं उसमें आपको टच ही मिलती है, बट यहाँ पर आपको टच नहीं मिलती, यहाँ पर आपको कीज मिलती हैं जिसको आपको प्रेस करना होगा। तो यह एक इसका बिग पॉइंट भी है, क्योंकि होता क्या है कि पहले जो मैं earbuds यूज़ करता था तो अगर सोते टाइम या फिर गलती से भी आपका हाथ जाता है तो म्यूज़िक प्ले या फिर पॉज हो जाता है, कॉल अगर चालू है तो कॉल डिस्कनेक्ट भी हो जाती है, तो उसका यह एक ड्रॉबैक भी होता है। बट इस तरह की समस्याएं आपको इस earbuds में देखने नहीं मिलेंगी। सेपरेट earbuds में आपको पचपन एम ए एच की बैटरी मिल जाती है, जिसमें आपको साढ़े छः घंटे तक का बैकअप मिल जाता है। हालांकि मैंने इन earbuds को रेगुलर दो दिन यूज़ किया है, तो मैंने सेवेंटी और सेवेंटी फाइव परसेंट वॉल्यूम को रखकर इन्हें यूज़ किया है, जिसमें करीब मुझे पाँच से साढ़े पाँच घंटे का बैकअप मिला, जो कि बहुत ही ज़्यादा औसम है। अगर आप चाहें सिंगल earbuds को भी कनेक्ट करना तो आप सिंगल earbuds को भी कनेक्ट कर सकते हैं, बट उस कंडीशन पर आपको दस मीटर से दूर दूसरे earbuds को ले जाना होगा। तो यह भी एक बहुत ही अच्छी बात है। अब अगर हम इसके फीचर्स पर भी नज़र डालें तो नॉइस कैंसिलेशन का इसका फीचर्स मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। बाकी earbuds में जो बैकग्राउंड का नॉइस होता है वह आपको क्लियरली सुनाई देता है, बट इस तरह की समस्याएं इस earbuds में आपको नहीं होंगी। तो नॉइस कैंसिलेशन बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है।
डालें अगर हम नज़र इसके केस पर तो चार्जिंग का भी जो प्रोसीजर है वह बहुत ही आसान है। सिंपली केस के अंदर आपको इन earbuds को रखना होता है, ऑटोमेटिक ही ये केस से कनेक्ट हो जाते हैं। यहाँ पर आपको ऑटो पेयरिंग मिल जाती है, मतलब जो रिसेंटली आपकी डिवाइस होंगी उसके साथ earbuds निकलते ही ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएंगी। अब बात करते हैं हम इसकी फाइनली साउंड क्वालिटी की। तो साउंड क्वालिटी को मैंने चेक भी किया है, यहाँ पर साउंड आपको बहुत ही ज़्यादा क्लियर मिलता है। बैकग्राउंड की नॉइज़ को कवर ना करे या इसका जो फीचर्स है इसके कारण आपको एक्चुअल में साउंड सुनाई देता है। हाँ, यहाँ पर आपको जो बेस मिलता है वो थोड़ा सा कम होता है, बट यह भी एक बहुत ही अच्छी बात है। ज़्यादा बेस के कारण जो हायर फ्रिक्वेंसी होती है वह दब जाती है, तो साउंड क्वालिटी आपको बहुत ही बेहतरीन मिलेगी। एक बार आप इस हेडफोन को ज़रूर यूज़ करें। सो फ्रेंड, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आप इस ईयरबड को परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको इसकी best बाइंग लिंक दी हुई है, जहां से आप इसे डिटेल में चेक कर सकते हैं और इसे परचेज कर सकते हैं। एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyberbaba.